नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़े डालते है आज की प्रमुख खबरों पर सहीद बोला कयामत तक में सावित नहीं कर पाओगे मुंबई हमले का गुना हाँ मुंबई हमलों को मास्टर माइंड और अतंगवादी संगठन जमात उद्दावा का प्रमुख हाफिस सहीद ने विदेश मंत्री सुश्मा स्वराज का नाम लेकर उन्हें खुली चुनोती देते हुए कहां कि भारत कयामत तक भी मुंबई हमले में उसकी भूमिका को साबित नहीं कर पाएगा हाफिस ने ट्विटर पर वीडियो साजा किया जिसमें उसने यहां कहां कि उन्होंने तो कुछ नहीं का सुश्मा को जवाब मैं देता हूँ मुंबई एटेक को साथ साल हो गए तुम साबित नहीं कर सके कयामत तक इन्शा अल्ला साबित नहीं कर सकते सौधी अरब की इतियास में पहली बार 20 महिलाय निर्वाशित सौधी अरब की इतियास में सरकारी स्थानिय निकाय चुनाओं में पहली बार महिलायों के मद्दान देने और चुनाओं में खड़े होने के एक दिन बाद मद्दाताओं ने 20 महिला उम्मीद्वारों को इन च कुल सीटों का मात्र एक प्रतिशत हिस्सा है लेकिन इसे उस देश में महीला सशक्ती करण की दिशा में एक एहम कदम माना जा रहा है जहां इससे पूर्व चुनाओं और मद्दान के दर्वाजे महीलाओं के लिए बंध है दिली की शकुर बस्ती का मामला सिंसिद में उठेगा दिली में रेलवे में एक नए टर्मिनल को लेकर शकुर बस्ती की जिन पांसो जुग्गी जोपडियों को ध्वस्त किया गया था उस पर राजनिती गहरा गई है पांसो आश्या ने उजडने वाले परिवारों ने बीती राज 6 डिग्री तापमान में खुले आसमान में गुजारी इसी की चलते एक बच्ची का जन भी हुआ हालकि दिली में आप पार्टी की सरकार ने कुछ कमबल जरूर बाटे लेकिन राजनितिक पार्टी को शकुरुबस्ती का एक नया मुद्ध हात आ गया है और सभी पार्टी इसे भुनाने में जुड़ गई है जेडी यू ने तो राजसबा स्थगन का प्रस्ताओं तक दे दिया है शकुरुबस्ती में 500 जुग्गी जूपडिया उजारने को लेकर रेल मंत्री सुरेश प्रभू आसंसद में बयान भी दे सकते है